रिचिटर्लल्ल्ल्ट्रो अंदर जो है सबसे पहले जो है अनलोग सिगनल के बारे में पढ़ेंगे अनलोग सिगनल क्या होता है यह एसा सिगनल होता है जो कंटीनिऊसली टाइम के साथ वैरी करता है जैसे कि यह यह एक ऐसा सिगनल है जिसको हम एनलोग सिगनल कहते हैं क्यों कि यह टाइम के साथ-साथ अपनी वैली को चैंज करते रहता है तो एनलोग सिगनल क्या होते हैं यह एसे सिगनल होते हैं जो टाइम के साथ-साथ change होते रहते हैं continuously जो है sir vary करते हैं इसको हम कहते हैं analog signal जैसे कि हमारे पास alternating voltage होती है वो continuously vary करती है तो वो क्या होती है वो एक analog signal को represent करते है तो analog signal एक ऐसा signal होता है जो time के साथ continuously अपनी value को change करती रहती है यहाँ पर zero से start हुआ value बढ़ती गई बढ़ती गई यहाँ पर maximum पहुंची फिर value कम कम होते हुए यहाँ फिर zero फिर ऐसी यहाँ कि continuous time के साथ जो भी signal vary करता है उसको हम कहते हैं analog signal हमारे पास कुछ devices है जैसे कि amplifier है radio है television है oscillator है यह जितने भी हमारे पास electronic devices है यह किसका इस्तमाल करते हैं यह analog signal का इस्तमाल करते हैं यह analog signal के साथ जो है open होते हैं इनको हम कहते हैं analog signal तो इसके बाद जो दूसरा topic होता है उसको हम कहते हैं digital signal डिजिटल सिगनल क्या होता है बेसिकली एक ऐसा signal होता है जिसमें हमारे पास सिर्फ दो ही values होती है यानि कि यहाँ पे अगर आप देखोगे analog signal में यहाँ पे कोई भी value fixed नहीं है यहाँ से zero से बढ़ती गई बढ़त पूचे यानि कि value जो होती है वह आप डौन जो है यानि कि इसके बीच में हमारे पास सिगनल के अंदर इस वाले region में कुछ भी value आ सकती है इस वाले region में कुछ भी एनिकी fix नहीं है कि कि इतनी value आएगी कुछ भी आ सकती है लेकिन digital signal एक ऐस signal होते है हमारे पास जिन में value क्य होती है fix होती है fix होने का मतलब क्या होता है जिसमें हमारे पास सिर्फ दो values आती है यहां तो आप आएगी यहां तो down आएगी अब होने का मतलब क्या होता है यानि कि यहां तो maximum value आएगी यहां फिर minimum value आएगी तो जो maximum value आती है उसको हम उस time कहते हैं कि इस time signal जो है वो हमारे on state में है यानि कि इस time जो है अगर हमारे पास अगर वो digital signal किसी electronic device को दिया जाए तो हम ये कहेंगे अगर signal on है signal on का मतलब होता है कि इस time जो है ये maximum value पे है अगर जब minimum value पे होगा वो signal तो उसको हम कहेंगे इस time अब उससे जो चलने वाला device होगा वो off होगा क्यों कि सिर्फ दो values होती है दो discrete values होती है जिसकी base पे digital electronic sorry digital circuit जो होते है work करते है अगर मैं आपको दिखाऊंगा ये signal होता क्यांसा है ये actually pulses की शकल में होता है इसलिए होता है pulses की शकल में क्योंकि इसकी सिर्फ दो ही values होती है या तो maximum होती है जिसको हम up कहेंगे यानि कि on state में कहेंगे या तो फिर low होता है जिसको हम कहते हैं off state में ऐसे होता है basically ये जो graph होता है ये always time versus voltage होता है या time versus current भी हम दिखा सकते हैं इसमें क्या होता है basically आप अगर देखोगे ये ऐसे zero से आ रही है value यहाँ पर maximum हो गई फिर down हो गई फिर यहाँ से लेके फिर यहाँ से लेके यहाँ तक फिर zero हो जाएगी फिर आगे जाके maximum होगी इस में इस period में क्या होता है ये off state है ये off state को represent करता है ये वाला पार्ट फिर इसके बाद जो होता है ये आप देख रहे हो ये zero है voltage की value यहाँ पर जो है 5 volt है तो basically क्या होता है ये maximum value को represent करता है ये अगर off state है यहाँ पर क्या आएगा on state और यहाँ पर आएगा फिर off state और यहाँ पर आएगा on state तो जब भी हम ये signal किसी device को देंगे तो जब ये वाला पार्ट उसके अंदर पास होगा उदर से उसके अंदर चला जाएगा तो उस time secret क्या होगा वो off होगा जो ही ये वाला पार्ट जाएगा on होगा off on तो इसमें अगर हम देखेंगे analog signal जो था ये एक ऐसा signal था जिसमें जो है value जो थी voltage की वो continuously vary कर रही थी और कि fixed value कोई नहीं आ रही थी कोई पता नहीं था लेकिन ये क्या थे यह है हमारे पास ये digital signal है इस digital signal से क्या होता है कि हमें पता चल जाता है कि हमारे पास circuit जो होगा कि state में आ सकता है क्यों isे तरिफ दो यह values होती है हमारे पास दो fixed value होती है जूआ हम कहते हैं तो bulb जो होता है वो जलता है लेकिन अगर उसी को फिर से प्रेस करेंगे तो bulb क्या होता है? आफ होता है इसका मतलब switch जो होगा वो best example है digital signal को समझने की on होता है instantly और उसी time जो होता है फिर आफ होता है यान तो on होगा याँ आफ होगा उसके बीच में कोई तिसरी स्टेंट नहीं होती है ये जो हमारे पास digital signal होता है जिसमें हम ग्राफ लेते हैं हर एक पल्स के हमारे पास दो लेवल है, एक हाई लेवल एक लो लेवल, हाई लेवल, लो लेवल, ठीक है, तो यह हमारे पास क्या होता है, कि इस डिजिर्ल सिगनल के अंदर, जो हाई लेवल होता है, इसको हम वन से रेप्रेजन करते हैं, और जो लो लेवल होता है, इसको हम जेरो से रेप्रेजन करते हैं बैसिकली यह जेरो जो है यहां पर आएगा यहां पर आएगा जेरो यहां पर आएगा वान यानि कि पल्स जो होती है उसके दो लेवल होते है एक होता है अप एक होता है डॉण ठीक है यह जो डॉण है इसको हम डॉटि लाइन से दिखाएंगे तो यह जो high level है जिसका हम one से represent कर रहे हैं तो इस one का मतलब होता है कि यहाँ पर on state है हमारे पास और यह जो हमारे पास zero है यह basically किसको represent करता है हमारे पास off state को यानि कि जब हमारे पास यह वाला पास होगा उस टम हमारे पास on signal होगा और जब यह वाला पास होगा यह वाला पास होगा यह वाला पास किसी सरक्ट से यह जो जहाँ पर zero दिखाया है low part तो हम कहेंगे यहाँ पर आफ state है signal का तो जब officeستляется का प़ास होगा किसी भी संक्त से तो वो संक्त Arav रहेगा और जब on street प़ास होगा यहéliorा पार्ट op उ स्टे каз्त यान की वा इस वाला पार्ट यह किसी भी digital संक्त से पास होगा तो उस टाइम हम कहेंगे इस ति ने पाइब साथ, जो सरक्ट होगा, वो आन होगा. क्यों? क्युकि अन वाला ज बांग पासो आन होगा, आफ वाला बांग होगा तो आफ होगा. हमारे पास खुछ एक्जमल है, डिजिटल सरक्ट की, जैसे कि हमारे पास मल्टी मीटर होते हैं, modern watches है हमारे पास computer है हमारे पास ये सारे के सारे जो हैं ये deal करते हैं इनी digital signal के साथ यानि कि ये digital signal को ही समझ पाते हैं तो इनको हम कहते हैं digital circuit तो एक ऐसी branch electronics की जो सिर्फ deal करती है digital signal के साथ और digital circuits के साथ यानि कि एक ऐसी branch electronics की जो सिर्फ digital circuits के साथ deal करती है उस branch of electronics को हम कहते है digital electronics हमारे पास अगर आप example देखोगे कुछ हमारे पास ये वाली watch है इसमें क्या होती है इसमें जो needle होती है ये ऐसे चलती है continuously चलती है तो ये analog signal को represent करता है हमारे पास modern watches है उस पर लिखा होता है कुछ भी वो digital के form में लिखा होता है 0, 1 या 10 लिखा हो, 2 लिखा हो, 3 लिखा हो कुछ भी लिखा हो ऐसे लिखेंगे हैं उसको तो ये represent करते हैं हमारे पास कि ये digital circuit है और digital circuit जो है digital signal से चल रहे है तो ये analog signal को दिखाता है हमारे पास क्यों इसमें needle जो होती है और digital signal वो होते हैं जिसमें हमारे पास स्रिफ दो स्टेर्स होती है एक होती on state, एक होती off state थैंक्यू